बिहार के सहरसा जिले में गोलीबारी थमने का नाम नहीं ले रहा है। आए दिन किसी न किसी का अपरादी और द्वारा गोली मार कर हतिया किया जा रहा है। ताजा मामला सोरवजार थाना वाड संख्यां बारा का है। जहां तीन सालों से चल रहे पुरारी जमीनी विवाद को लेकर सत्तर वर्षी सिता देवी की गोली मार कर हतिया कर दिया गया। इस मामले की पुलीस को जानकारी मिलते ही घटना स्तर पर पहुँच कर सब को अपने कबजे में लेकर पस्माटम के लिए सदर अस्पताल भीज दिया गया है। इसके पीछे पुरानी गंजीस है, जो 2020 में घटना घटी थी, जो दो पक्षों के गिसली बाद हुआ था, जिसमें की सो पाटी के करब से एक कमंडर हो चुका था, इसमें वह 21 को मुदालेक राथा, बही घटना है उसी के बदला की चकर में वह परमानद कुमार के खुत्र, गोतम कुमार के मारने के लिए, वह बहुत दिनों से इंचार कर रहा था, गोतम जो की नहीं था गव में, वह कल आने ही बाला था, गारी लेको होने के तारण, वह कल नहीं पहुंच सका, और कल नहीं पहुंच सका, उन्हें लगा कि आज का है गोतम, वह मारने गया, उसी के दोरान उगतम नहीं मिला ये बुधी व्यक्ति के मार करके बला गया। मारने वाले में से अनोच कुमार साथ, अनुच कुमार साथ, अबन रखेंगे।